अस्सलाम वालेकुम हाय एवरीवन। आज की रेसिपी में हम बनाने वाले हैं aloo keema की रेसिपी। बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से, वो भी घर के मसालों से, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है और इसमें हम ऐड कर देंगे ऑयल। तो ऑयल आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। जैसे ही ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए, हम इसमें डालेंगे साबुत गरम मसाले, जिसमें मैंने चार छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची, हाफ टी स्पून साबुत जीरा, चार लौंग ले ली है और दो से तीन तेज़ पत्ते ले लेना है। अब इसे हमें इसमें ऐड कर देना है और इसे हमें हल्का सा क्रैकल हो जाने देना है। और जैसे ही हल्का सा फ्राई हो जाए, हम इसमें डालेंगे प्याज। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज ले लिए हैं, इसे इसमें हमें ऐड कर देंगे। और इस प्याज को हमें हाफ गोल्डन फ्राई कर लेना है, पूरा इसे हमें फ्राई नहीं करना, बस हाफ गोल्डन फ्राई करना है। तो देख सकते हैं प्याज हाफ गोल्डन फ्राई हो गया है और अब इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे keema. तो यहाँ पे मैंने 300 ग्राम keema ले लिया है, इसे अच्छे से हमने धो करके फ्रेश कर लिया है। अब इस keema को इसमें हमें ऐड कर देना है और इसे हमें प्याज के साथ में दो से तीन मिनट तक इसे हमें अच्छे से भून लेना है, ताकि इसमें से जो भी हल्की सी स्मेल आती है वो अच्छे से इसमें ख़त्म हो जाए। साथ में इसमें हम वन एंड हाफ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसे भी हम साथ में अच्छे से भून लेंगे। तो तकरीबन चार से पाँच मिनट तक के इसे हमें भून लेना है, ताकि कीमे का कलर जो है वो चेंज हो जाए और अदरक लहसुन भी अच्छे से भून जाए। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच मिनट तक इसे भून लिया है और इसमें से देख सकते हैं पानी भी अच्छे से ड्राई हो गया है और कीमे का जो कलर है वो भी चेंज हो गया है और अदरक लहसुन भी अच्छे से भून गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे पाउडर मसाले। तो पाउडर मसालों में मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून भुने हुए जीरे का powder, half teaspoon garam masala powder, one tablespoon कुटी हुई धनिया, one tablespoon red chilli powder और वन टेबल स्पून हम इसमें ले लेंगे धनिए का पाउडर। अब इन सारे मसालों को हमें कीमे में ऐड कर देना है। अब इन सारे मसालों को हमें ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे अगर आपको लगे कि मसाला अगर ड्राई लग रहा है तो यहाँ पे आप थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मसालों को हम दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर इसी तरीके से भून लेंगे। मसालों को हमने भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो टमाटर बारीक कटे हुए। टमाटर ऐड करने के बाद में इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इसे हम ढक करके रख देंगे। मीडियम फ्लेम पर, एकदम लो टू मीडियम फ्लेम पर रखना है और जब तक कि टमाटर अच्छे से गल जाए और मसाले अच्छे से पक जाए तो इसे हम ढक करके रख देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर।
कम से कम छः से सात मिनट इसे हम पकने देंगे। अब इसमें हम कीमे में जो आलू ऐड करेंगे उसे हम यहाँ पे फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे पैन में थोड़ा सा ऑयल ऐड कर दिया है और ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए, हमने यहाँ पर आलू ले लिए है। तीन मीडियम साइज़ के आलू को हमने इस तरीके से छोटे छोटे क्यूब में कट कर लिए हैं। अब आलू को हमें थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, ज़्यादा नहीं करना, बस हल्का हल्का फ्राई करना है। तो दो मिनट फ्राई करने के बाद में यहाँ पे देख सकते हैं इसमें हल्का सा इस तरीके से जब ये गोल्डन फ्राई हो जाए, हम यहाँ पे गैस ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पे मसाले और टमाटर को भूनते हुए छः से सात मिनट हो चुके हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पर मैंने इसे पकाया है और देख सकते हैं मसाले अच्छे से भुन चुके हैं और जो इसमें हमने टमाटर ऐड किया था वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे आलू जो हमने भून के रखे थे। तो तेल के साथ में मैंने आलूओं को ऐड कर दिया है। यहाँ पे मैंने आलू को कीमे के साथ में दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लिया है। इसके बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक ऐड करें। यहाँ पे मैंने वन एंड हाफ टी स्पून नमक ऐड कर दिया है। नमक ऐड करने के बाद में हमें आलू और keema को तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से भून लेंगे। तो keema को आप जितना ही अच्छा भूनोगे इसका टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। जिस तरीके से आप बाहर रेस्टोरेंट होटल में जाकर खाते हैं उससे भी अच्छी रेसिपी आप घर में बना सकते हैं इस रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने हाफ कप पानी ऐड कर दिया है। पानी ऐड करने के बाद में इसे हम ढक करके रख देंगे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए। अगर आप इसे कुकर में पकाना चाहते हैं तो तीन से चार सीटी आने तक के पका लीजिए। तो यहाँ पे इसे पकते हुए तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। मैंने इसे कढ़ाई में ही पकाया है। अगर आप कुकर में पका रहे हो तो तीन से चार सीटी आने तक के इसे पका लीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, keema बन करके रेडी है और देखने में ही ये कितना टेस्टी लजीज दिख रहा है। आलू भी अच्छे से गल के सॉफ्ट हो गए हैं। अब इस स्टेज पे हमें यहाँ पे गैस ऑफ कर देना है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया। साथ में हम इसमें दो से तीन हरी मिर्च ऐड कर देंगे। आप अपने हिसाब से तीखा ऐड करें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करके और फटाफट से इसे हम सर्व कर लेंगे। ये देख सकते हैं इसका टेक्सचर, बस इसे हमें इतना ही रखना है, ज़्यादा पतला हमें नहीं रखना है। तो keema रेडी है, इसे फटाफट से हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे और आप इसे अपने मनचाहा रोटी, तंदूरी, पाव जिसे भी खाना चाहे खा सकते हैं। बहुत ही लजीज जायकेदार keema बनकर के तैयार हुआ है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अगर फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।